नमस्कार, Knowledge Point में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको 11 ऐसे जरूरी सवाल और उसके जवाब बताएंगे जो कि BPSC, BiharPolice, SSC, Railway जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। ये सवाल इतिहास, राजनीति विज्ञान, Current Affairs, भूगोल और विज्ञान से जुड़े होंगे। तो आइए देखते हैं आप कितने सवालों के सही जवाब दे पाते हैं। सवाल नंबर 1, आर्य भारत में कहाँ से आए थे? ए पश्चिम एशिया, बी पूर्व एशिया, सी मध्य एशिया, डी दक्षिण एशिया। इसका सही जवाब है सी मध्य एशिया से। सवाल नंबर 2, Shankaracharya किस मत से आते हैं? ए अद्वैत दर्शन, बी सांख्य दर्शन, सी न्याय दर्शन, डी धर्म दर्शन। इसका सही जवाब है ए अद्वैत दर्शन। सवाल नंबर 3, गांधार शैली किसके शासनकाल में विकसित हुई? ए गुप्त, बी Hun, सी Satavahana, डी Kushan. इसका सही जवाब है डी कुषाण। सवाल नंबर 4, लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? A Sardar Vallabh Bhai Patel, B H J Kania, C Ganesh Vasudev Mavalankar, D इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब है सी गणेश वासुदेव मावलंकर। सवाल नंबर 5, इनमें से क्या नागरिकों का मौलिक कर्तव्य नहीं है? ए संविधान का सम्मान करना, बी राष्ट्रगान का सम्मान करना, सी राष्ट्रध्वज का सम्मान करना, डी सरकार का सम्मान करना। इसका सही जवाब है डी सरकार का सम्मान करना। सवाल नंबर 6, भारत का संविधान कितने समय में बनकर तैयार हुआ था? ए 2 वर्ष 11 महीने और 18 दिन, बी 2 वर्ष 10 महीने और 18 दिन, सी 2 वर्ष 9 महीने 11 दिन, डी 2 वर्ष 11 महीने 11 दिन। इसका सही जवाब है ए 2 वर्ष 11 महीने और 18 दिन। सवाल नंबर 7, इनमें से कौन सी धातु स्वतंत्र अवस्था में पाई जाती है? ए एल्यूमिनियम, बी सोना, सी लोहा, डी सीसा। इसका सही जवाब है बी सोना। सवाल नंबर 8, कार्बन का सर्वाधिक कठोर अपर रूप होता है? ए हीरा, B graphite, C coke, D काजल। इसका सही जवाब है ए हीरा। सवाल नंबर 9, हाल ही में कौन सा देश विश्व में खीरे का सबसे बड़ा निर्यातक देश बन गया है? ए नेपाल, बी चीन, सी रूस, डी भारत। इसका सही जवाब है डी भारत। सवाल नंबर 10, असम सरकार ने हाल ही में किसे राज्य का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार असम वैभव प्रदान किया है? A Cyrus Mistry, B Ratan Tata, C Natarajan Chandrasekaran, D Rajesh Gopinathan. इसका सही जवाब है बी रतन टाटा। सवाल नंबर 11, बांग्लादेश की जमुना नदी को भारत में किस नाम से जाना जाता है? A Yamuna, B Teesta, C Brahmaputra, D Ganga.
इसका सही जवाब है सी ब्रह्मपुत्र। पिछले सेट में हमारे जिन दर्शकों ने सबसे ज्यादा सही सवालों के जवाब दिए उनके नाम हैं Amit Kumar, DJ S K Raja hitech, Santosh Kumar Chaurasia, Javendra Kumar, Dheeraj Kumar, Ramdev Kumar, Narendra Kumar, Khushboo Kumari, Ajit Kumar, Ranjan, Ajay Kumar, Gautam Kumar. आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे इस सेट में आप कितने सवालों के सही जवाब दे सके हैं आप हमें कमेंट में लिख कर जरूर बताएं। सबसे ज्यादा सही सवालों के जवाब देने वालों का नाम हम अगले वीडियो में बताने की कोशिश करेंगे। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।